नमस्कार दोस्तों आप सभी दर्शकों को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज हम जिस ट्रेन की जनकारी देने वाले हैं वह ट्रेन है अंग एक्सप्रेस इस ट्रेन की जनकारी से पहले मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइ में एक दिन चलती है वह है वुद्वार को भागलूर से खथा सवन्थ पूर की दूरी 2464 किले मीटर है इस दूरी को या गारी 42 घंटा 30 मिनट में पूरा करती है और इस गारी का एबरेज स्फीड tava capable गोंटा है और मेक्सिमम स्पीड 1110 किले मीटर गोंटा है या गारी पूर से चल कर कील जक्षन आसनसोल जक्षन डानकुनी खरकपूर जक्षन भुपनेश्वर विशाकापत्नम विजयवारा जक्षन घुर्डूर रानी गुंटन जक्षन काटपटी कृष्णाजपूरम होते हुए एस्वंदपूर जक्षन को पहुंचती है इस गारी का टिकि 3300 रुपिया थाड़ेशी 2270 रुपिया स्लीपर क्लास 875 रुपिया सेकेंड सीटिंग 540 रुपिया इस गारी का दूसरे स्टेशन का किराया जानने के लिए रेलवे के किसी भी वेफसाइट पर जाकर आप लग पता कर सकते हैं दोस्तों अंग एक्सप्रेस अपने समय पर एक नमर प्लेटफर्म से छोड़ती है इसके बाद या गारी जमालपूर जेक्शन को दुपार दो बज के 35 मिनट पर एक नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और दो बज के 40 मिनट पर महां से खुल जाती है यहाँ पर इसका पांच मिनिट का इस्टप ही जाए इसके इसके बाद या गारी क्यूल जेक्शन को साम को चार बजे चार नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और चार बज के 25 मिनट पर महां से खुल जाती है यहाँ पर इसका 25 मिनिट का इस्टप ही जाए यहाँ तक यह गारी अंठान में किलेमेटर अपना कबर कर चुकी रहती ह इसके बाद या गारी जेक्शिरी जेक्शन को साम को 6 बजे एक नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 6 बजके 3 मिनट पर महा से खुल जाती है अबर इसका 30 मुनिट का इस्टप ही जाए इसके बाद या गारी मदवपूर जक्षन को साम को 6 बज के 28 मिनट पर 3 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 6 बज के 30 मिनट पर महाँ से खुल जाती है अबर इसका 2 मिनिट का स्टॉपीज है इसके बाद या गारी आसम सोल जक्षन को रात को 7 बज के 29 मिनट पर 5 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 8 बज के 3 मिनट पर महाँ से खुल जाती है या अबर इसका 5 मिनिट का स्टॉपीज है यहाँ तक या गारी 306 किलेमेटर अबना कवर कर चुकी रहती है इसके बाद या गारी बर्दवान जक्षन को रात को 9 बज के 35 मिनट पर 5 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 9 बज के 37 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ तक या गारी 491 किलेमेटर अबना कवर कर चुकी रहती है इसके बाद या गारी खरकपूर जक्षन को रात को 12 बज के 35 मिनट पर 3 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 9 बज के 35 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ तक या गारी 610 किलेमेटर अपना कवर कर चुकी रहती है इसके बाद या गारी खरकपूर जक्षन को रात को 12 बज के 33 मिनट पर 2 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है यहाँ पर इसका 2 मिनिट का स्टोपीज है इसके बाद या गारी कटक स्टेशन को सुबा 5 बज के 45 मिनट पर 4 नमर प्लेटफर्म पर और 5 बज के 5 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ तक या गारी 932 किलेमेटर अपना कवर कर चुकी रहती है इसके बाद या गारी कुर्दा रोड जक्सन को सुबा 6 बज के 10 मिनट पर 4 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 6 बज के 30 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ तक या गारी 930 किलेमेटर अपना कवर कर चुकी रहती है इसके बाद या गारी बरहमपूरा इस्टेशन को सुबा 8 बज के 10 मिनट पर 2 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 8 बज के 12 मिनट पर महाँ से खुल जाती है अपर इसका 2 मिनिट का इस्टोपीज है इसके बाद या बिजिया नंगरम जक्षन को दीन में 11 बज के 48 मिनट पर 1 नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 11 बज के 50 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ पर इसका 2 मिनिट का इस्टोपीज है इसके बाद या गारी दुबादा इस्टेशन को दुपार को एक बज के 45 मिनट पर एक नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और एक बज के 47 मिनट पर महाँ से खुल जाती है अपर इसका 2 मिनिट का इस्टोपीज है इसके बाद या गारी राजा मूंडरी इस्टेशन को दुपार एक तीन सोरी तीन बज के 33 मिनट पर एक नमर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और तीन बज के 35 मिनट पर महाँ से खुल जाती है वहाँ पर इसका 2 मिनिट का इस्टोपीज है इसके बाद या गारी विजेवा रात को 8 बज के 33 मिनट पर तीन बज के प्लेटफर्म पर पहुंचती है और 8 बज के 35 मिनट पर महाँ से खुल जाती है अपर इसका 2 मिनिट का इस्टोपीज है इसके बाद या गारी गुदूर जक्षन को रात को 10 बज के अंठावन मिनट पर एक नमर प्लेटफर्म पर पह बाद या गारी रेनी गुद्टा जक्षन को रात को 12 बज के 33 मिनट पर पहुंचती है और 12 बज के 35 मिनट पर महाँ से खुल जाती है यहाँ पर इसका दो मिनिट का इस्टोप इस्टोपीज है इसके बाद या गारी काटपटी जक्षन को रात को दो बज के 40 मिनट पे एक नमबर प्लेटफर्म पर पहुंचती है और दो बज के 45 मिनट पे महां से खुल जाती है यहाँ पर इसका पांच मिनिट का स्टॉप जाती है यहाँ तक यहाँ गारी 2227 किलिमिटर अबना कबर कर च कर चुकी रहती है यहाँ तक यहाँ गारी 2443 किलिमिटर अबना कबर कर चुकी रहती है इसके वादिया गारी अपने अंतिम स्टेशन को 2464 किलिमिटर कबर करते हुए यह सबंध पूर जेक्शन को सुबह 8 बज के 10 मिनट पर चान नमबर प्लेटफर्म पर पहुंचती है दोस्तों अंग एक्सप्रेस की जनकारी यहीं समाप्त हुई मेरा वीडियो देखने के लि